फ्रेंड्स, आप सभी का वेलकम है मेरे यूट्यूब चैनल sabkesab पर। आज के इस Photoshop के tutorial में हम लोग सीखने वाले हैं किसी भी पीडीएफ में password कैसे लगाते हैं, यानी password प्रोटेक्टेड पीडीएफ कैसे बनाते हैं। उसके लिए आप यहाँ फाइल में आ जाएं। फाइल में आने के बाद यहाँ देखेंगे ऑटोमेट का ऑप्शन होगा, इसके अंदर पीडीएफ प्रेजेंटेशन है। आप इस पर क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद उस फाइल को ओपन करना है। ओपन करने के लिए ब्राउज पर क्लिक करें, जिसमें password लगाना है उसको ओपन कर लीजिए। सेलेक्ट करके इस तरह से हमने ओपन किया। आप एक से ज़्यादा फाइल को एक साथ ओपन कर सकते हैं। और उसके बाद यहाँ देखेंगे आउटपुट ऑप्शंस है। आउटपुट में दो चीज़ें हैं, एक है मल्टी पेज डॉक्यूमेंट और दूसरा है प्रेजेंटेशन। अगर आप प्रेजेंटेशन बनाना चाहते हैं तो आप इसको सेलेक्ट करेंगे। मल्टी पेज डॉक्यूमेंट बनाना चाहते हैं तो फर्स्ट वाले को बाय डिफ़ॉल्ट ये चेक रहेगा, आप ऐसे ही छोड़ देंगे। यहाँ पर कोई चेंजेस करने की ज़रूरत नहीं है फिलहाल। हम लोग यहाँ से सेव पर क्लिक करेंगे। सेव पर क्लिक करने के बाद आपसे पूछा जाएगा कहाँ सेव करना चाहते हैं। मैं डेस्कटॉप पर सेव करना चाहता हूँ। हमने यहाँ पर password पीडीएफ के नाम से फाइल बना दिया है। अब उसके बाद सेव पर क्लिक करेंगे। अब अगर हम लोग सेव पर क्लिक करेंगे तो ये एक अलग डायलॉग बॉक्स ओपन होगा और यहाँ पर हमें ऑप्शन मिल जाएगा password प्रोटेक्ट करने के लिए। यहाँ देखें सिक्योरिटी का ऑप्शन है, आप इस पर क्लिक करेंगे। इस पर क्लिक करने के बाद दो तरह के password होते हैं। एक होता है कि आप सिर्फ password डालकर उस फाइल को ओपन कर लीजिए और उसको प्रिंट कर सकते हैं। दूसरा होता है कि आप उसको देख तो सकते हैं लेकिन प्रिंट नहीं कर सकते हैं और एडिट नहीं कर सकते हैं। उसके लिए यहाँ नीचे देखें, अगर आपको प्रिंटिंग में एडिटिंग में password लगाना है तो इसको चेक करेंगे, और अगर आपको सिर्फ ओपन करने के लिए password देना है तो आप इस पर चेक करेंगे। और उसके बाद यहाँ पर password आप लगा दीजिए। फिलहाल मैं password डाल देता हूँ और उसके बाद यहाँ सेव पीडीएफ पर क्लिक करेंगे। एक बार फिर से पूछेगा कि आप password को कंफर्म कर लीजिए, तो इस बार फिर से हम लोग उसी password को लगा देते हैं और यहाँ से ओके कर देंगे। अब ये फाइल सेव हो गई है, इसको ओपन करके देखते हैं। ये देखिए पीडीएफ यहाँ पर आ चुका है, इसको हम लोग ओपन करते हैं। ये देखिए ओपन करते के साथ ये password फिल करने के लिए कह रहा है, तो मैं password फिल कर देता हूँ इसमें और उसके बाद यहाँ से ओके करते हैं। अब ये देखिए वो फाइल आसानी से ओपन हो गई है। तो इस तरह से अगर आप किसी क्लाइंट के लिए डिज़ाइन करते हैं तो आप password प्रोटेक्टेड बना करके अपने पीडीएफ को मेल कर सकते हैं। बहुत बार आप देखते हैं बैंक से जो मेल आता है उसमें password लगा हुआ होता है। आई होप इस वीडियो से आप लोगों को काफ़ी फ़ायदा हुआ होगा। अगर आप चाहते हैं Graphic Designing अच्छे से सीखना, Photoshop, इलस्ट्रेटर, इनडिज़ाइन, कोरल ये सारे सॉफ्टवेयर सीखना चाहते हैं तो आप मुझे फ़ोन कीजिए, मेरा online course ज्वाइन करके online सीख सकते हैं। कॉन्टैक्ट नंबर और ईमेल आईडी हमने डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, आप जब चाहें मुझे कॉल कर सकते हैं। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। Thank you so much friends.